आदरणीय धर्म प्रेमी सज्जनों, सादर नमस्ते। मैं जेठालाल विश्वकर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। Mahabharat विराट पर्व अध्याय एक। Mahabharat की कथा को महर्षि वैशंपायन जी महाराज जन्मेजय जी को सुना रहे हैं। महर्षि वैशंपायन जी कहने लगे, हे राजन, महाराज जी के पूछने पर मैं बताऊंगा कि मैं राजा युधिष्ठिर के यहाँ आर्लिक अर्थात मदमस्त हाथियों को वश में करने वाला, गज शिक्षक, गोबी कर्ता, महाबली साणों को पछाड़कर उन्हें नाथने वाला, सूपकर्ता तथा नियोधक, दंगली पहलवान रहा हूँ। राजा युधिष्ठिर ने पूछा, जैसे मृगों में सिंह तथा पक्षियों में गरुड़ श्रेष्ठ हैं, उसी प्रकार कवचधारी वीरों में जिनका स्थान सबसे ऊंचा है वो अर्जुन विराट नगर में जाकर क्या करेंगे? अर्जुन बोले, हे महाराज, मैं विराट की सभा में दृढ़तापूर्वक ये कहूँगा कि मैं नपुंसक हूँ। मैं दोनों कानों में अग्नि के समान कांतिमान कुंडल और हाथों में शंख की चूड़ियाँ धारण कर लूँगा। इस प्रकार नपुंसक भाव को अपनाकर मैं सिर पर चोटी गूंथ लूँगा और अपना नाम बृहन्नला बताऊंगा। स्त्री भाव से अपने रूप को छिपाकर और बारंबार पूर्ववर्ती राजाओं के चरित्रों का गान करके मैं महाराज विराट तथा अंतापुर की अन्य अन्य स्त्रियों का मनोरंजन करूंगा। हे राजन, मैं विराट नगर की स्त्रियों को गीत गाने, विचित्र प्रकार से नृत्य करने तथा नाना प्रकार के वाद्य बाजे बजाने की शिक्षा प्रदान करूंगा। हे पांडु नंदन, यदि राजा विराट ने मेरा परिचय पूछा तो मैं कहूँगा कि पहले मैं महाराज युधिष्ठिर के घर महारानी द्रौपदी जी की परिचारिका रह चुकी हूँ। राजा युधिष्ठिर बोले, हे नकुल, तुम राजा विराट के राज्य में कौन सा कार्य करते हुए निवास करोगे? हे तात, तुम सूरवीर होने के साथ ही अति सुकुमार, दर्शनीय एवं सुख भोगने के योग्य हो। नकुल जी ने कहा, हे राजन, मैं राजा विराट के यहाँ अश्वबंध घोड़ों को बस में रखने वाला सेवक बनकर रहूँगा। मैं अश्व विज्ञान में निपुण और घोड़ों की रक्षा के कार्य में कुशल हूँ। मैं राज्यसभा में ग्रंथिक नाम से अपना परिचय दूंगा। घोड़ों की देखभाल का काम मुझे अत्यंत प्रिय है। मैं उन्हें अनेक प्रकार की चालें सिखाने और उनकी चिकित्सा करने में भी निपुण हूँ। विराट नगर में जो लोग मेरा परिचय पूछेंगे, मैं उन्हें कहूँगा, हे तात, पहले राजा युधिष्ठिर ने मुझे अश्वों का अध्यक्ष बना रखा था। राजा युधिष्ठिर ने पूछा, हे भैया सहदेव, तुम राजा विराट के समीप कैसे जाओगे और उनके यहाँ क्या काम करते हुए गुप्त रूप से निवास करोगे? सहदेव ने कहा, हे महाराज, मैं राजा विराट के यहाँ गौओं की गिनती जांच पड़ताल करने वाला गौशाला अध्यक्ष होकर रहूँगा। मैं गौओं को नियंत्रण में रखने और उन्हें दुहने का काम भली प्रकार जानता हूँ। मैं उन्हें गिनने और उनकी परख करने में भी कुशल हूँ। मैं वहाँ तंतीपाल नाम से प्रसिद्ध होऊंगा। इसी नाम से सब लोग मुझे जानेंगे। मैं अति चतुराई से अपने को छिपाए रखकर वहाँ विचरूंगा। अतः मेरे लिए आप मानसिक चिंता दूर कर दें। राजा युधिष्ठिर जी बोले, द्रुपद कुमारी कृष्णा अन्य स्त्रियों की भांति कोई काम काज भी नहीं जानती, फिर ये वहाँ किस कर्म का आश्रय लेकर निवास करेगी? इसका शरीर सुकोमल है, नव युवा अवस्था है। ये यशस्विनी राजकुमारी परम सौभाग्यवती और पतिव्रता है। ये विराट नगर में किस प्रकार रहेगी? महारानी द्रौपदी ने कहा, हे भारत, जगत में बहुत सी ऐसी स्त्रियां हैं जिनका दूसरों के घरों में पालन पोषण होता है। वह शिल्प कर्मों द्वारा जीवन निर्वाह करती हैं, उन्हें सैरंध्री कहते हैं। मैं सैरंध्री कहकर अपना परिचय दूंगी। मैं बालों के संवारने और बेड़ी रचना आदि कार्यों में अति निपुण हूँ। यदि राजा मुझसे पूछेंगे तो मैं बताऊंगी कि मैं महाराज युधिष्ठिर जी के महल में महारानी द्रौपदी जी की परिचारिका बनकर रही हूँ। सादर प्रणाम। जय श्री कृष्ण।